So hey guys welcome back और आज मैं लाया हूँ आपके लिए सेट नंबर थर्टी फोर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का dictation. Word number one herpes. Herpes का मतलब होता है दाद, जो वो दाग हो जाता है ना, खुजली होता है, वही। Word number two itch. Itch का मतलब होता है खुजली, खासकर जब आँखों में हो रही हो तो उसे ही इचिंग कहते हैं। Word number three leprosy. Leprosy का मतलब होता है कुष्ठ, ठीक है, ये कुष्ठ रोग होता है, ठीक है। Word number four hiccup. Hiccup का मतलब होता है हिचकी, ठीक है, हिचकी एक मूवी भी थी। Word number five dyspepsia. Dyspepsia का मतलब होता है अपच, खाना जब अनपच हो जाता है, ठीक है, ये एच सी एल के ज़्यादा सेक्रेशन के कारण होता है, ठीक है। Word number six spoon. Spoon का मतलब होता है चम्मच। Word number seven fork, F O R K, fork का मतलब होता है कांटा वाला चम्मच, जिससे हम लोग चाउमीन मैगी खाते हैं। Word number eight stove. Stove का मतलब क्या होता है? चूल्हा। और word number nine planet. Planet का मतलब होता है ग्रह, जैसे कि हमारी धरती। And the last word is pot. Pot का मतलब होता है बर्तन। तो ये था आज का वर्ड सेट। मिलते हैं नए वीडियो में नए सेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।